Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में B S C final year ZOOLOGY में APICULTURE या फिर MANAGED HONEY FARMING या फिर BEE KEEPING के बारे में स्टडी करेंगे। एंड यह APICULTURE का सेकेंड पार्ट है वीडियो का। एंड हमने फर्स्ट पार्ट APICULTURE में discuss किया है हनी बी का introduction and different varieties of honey bee found in India and social organisation of honey bee and life history और life cycle of honey bee and some special social behavior of honeybee and products of honeybee and economic importance of honeybee. And अगर आपको इस टॉपिक के बारे में स्टडी करना हो तो आपको इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप ईजिली इन सभी टॉपिक्स के बारे में स्टडी कर सकते हैं। एंड अगर आपको एक्वाकल्चर में प्रॉन कल्चर या फिर पीसी कल्चर के बारे में स्टडी करना हो तो आपको इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप ईजिली इन सभी टॉपिक्स के बारे में स्टडी कर सकते हैं। एंड अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हो तो then please subscribe to my channel. APICULTURE or managed honey farming. The maintenance of honeybee colony by human beings in order to collect honey and other useful products made by them on large commercial level are known as apiculture. Means honey bee एक ऐसा सोशल इंसेक्ट है जिनसे हमें बहुत सारे प्रोडक्ट्स मिलते हैं, जैसे कि हनी, वैक्स, प्रोपोलिस या फिर पॉलन या फिर रॉयल जेली। हमें इनसे बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स मिलते हैं जो कि कॉमर्शियल लेवल पर बहुत यूजफुल है हमारे लिए। एंड अगर हमें ये सभी प्रोडक्ट्स लार्ज स्केल में चाहिए तो हमको इन हनी बी को कल्चर करना होगा, मीन्स इनकी कॉलोनी को कल्चर करना होगा, इनको रियर करना होगा, इनकी देखभाल करना होगा। Means scientific method of rearing of honey bee, means वैज्ञानिक तरीके से हम हनी बी को रियर करें। किस लिए रियर करें? जिससे कि हमें इनसे जिनका यूजफुल प्रोडक्ट्स हैं हमारे लिए, हम इनका यूज कर पाएँ, जैसे कि honey, wax, propolis, pollen and royal jelly. अगर हम इनसे यह सभी सब्सटेंसेस चाहते हैं तो हमें इनको रियर करना होगा, जिसको बोलते हैं apiculture. That's mean scientific method of rearing of honey bee, जिसको बोलेंगे APICULTURE. The place or location where bees are kept or cultured are known as apiary or bee yard. Means ऐसा प्लेस, मीन्स ऐसा स्थान या फिर ऐसा जगह या फिर ऐसा लोकेशन जहाँ पर हम इन बीज को, इन मधुमक्खियों को रखते हैं, मीन्स केप्ट करते हैं, उनका कल्चर्ड करते हैं, उसको बोलते हैं एपियरी या फिर bee yard. In India apiculture is performed by one of the following method. Means हमारे भारत देश में बहुत सारे मेथड हैं, बहुत सारे तरीके हैं जिसका हम यूज करके APICULTURE की प्रैक्टिस करते हैं। जैसे कि फर्स्ट मेथड हम इसमें स्टडी करेंगे, that is indigenous method of apiculture या फिर traditional bee keeping. एंड दूसरा method that is modern method of bee keeping. हम इनके बारे में स्टडी करेंगे डिटेल में।
First method that is indigenous method of apiculture और traditional bee keeping. Means ये हमारे इंडिया में बहुत पुराने समय से इनको यूज करा जा रहा है, जिससे कि हम हनी बी को कल्चर करते हैं, उनके रियर करते हैं, जिससे कि हमें उनसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स मिलते हैं जो कि कॉमर्शियल लेवल पर बहुत यूजफुल हैं एंड इनका बिजनेस करना बहुत प्रॉफिटेबल होता है। मीन्स इनका बिजनेस अगर हम करते हैं तो इनसे हमें बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है, क्योंकि इसमें हमें इन्वेस्टमेंट बहुत कम करना होता है एंड इससे बहुत ज़्यादा हमें प्रॉफिट मिलते हैं। इस मेथड में यहाँ पर जो हाइव होगा, मीन्स जो कॉम्ब होगा, यहाँ पर दो तरीके से बनता है। एक तो होगा नेचुरल टाइप, मीन्स उसको हनी भी खुद बनाएगी, बट यहाँ पर जो दूसरा टाइप है that is movable hive, जिसको बनाया जाएगा, मीन्स इसको ह्यूमन के हेल्प से यहाँ पर इस हाइव को बनाया जाएगा, जिसको बोलते हैं movable hive. First hive that is use of wall or fixed hive are of natural type and worker bee prepare them at any space on wall or trees. That's mean यह फर्स्ट हाइव है, मीन्स यह ऐसा हाइव है जिसको हनी बी में जो वर्कर्स होते हैं, हनी बी में जो वर्कर्स कास्ट होते हैं वो इस हाइव को प्रिपेयर करते हैं। एंड यहाँ पर जो वर्कर बी हैं इस हाइव को मीन्स यूज ऑफ वॉल और फिक्स्ड हाइव को ये वॉल पर इसका फॉर्मेशन करेंगे या फिर कहीं पर ट्री पर इस हाइव का फॉर्मेशन करते हैं। Next hive that is use of movable hive, means ये हाइव का फॉर्मेशन ह्यूमन के हेल्प से होता है। In this use of movable hive formed by clay, tree logs, empty boxes etcetera. Means जो मूवेबल हाइव होता है जिसको हम एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर शिफ्ट कर सकते हैं, जिसका फॉर्मेशन क्ले से होता है या फिर ट्री लॉग से, मीन्स जो, जो इसमें ट्री के जो बंच होते हैं इसकी हेल्प से, या फिर इम्प्टी बॉक्सेस, मीन्स ऐसा बॉक्सेस जो इम्प्टी है उसमें इस मूवेबल हाइव का फॉर्मेशन करते हैं। It is commonly practised in southern India, means हमारे जो दक्षिणी भारत के एरिया हैं वहाँ पर ये प्रैक्टिस बहुत होता है। In this method few clay pots or tree logs kept in garden filled with smeared bee wax and attract honey bee swarm for establishment of colony. हमें इसमें सबसे पहले यह स्टडी करना है कि बी वैक्स होता क्या है। बी वैक्स एक मेटाबॉलिक प्रोडक्ट है हनी बी का, मीन्स हनी बी के जो वर्कर्स होते हैं बी वैक्स को प्रोड्यूस करते हैं, इसको बनाते हैं with the help of wax gland. Means workers के पास वैक्स ग्लैंड होता है जिसकी हेल्प से ये बी वैक्स का फॉर्मेशन करते हैं। एंड यह जो बी वैक्स होता है यह dark yellow to brownish colour में होता है। एंड ये जो बी वैक्स होता है इसकी हेल्प से, मीन्स बी वैक्स की हेल्प से यहाँ पर जो वर्कर्स का जो कॉम्ब है या फिर हाइव है उसको बनाते हैं। पहले तो ये बी वैक्स का फॉर्मेशन करते हैं, मीन्स पहले तो ये जो बी होते हैं, मीन्स जो हनी बी होते हैं, पहले तो वैक्स को प्रोड्यूस करते हैं एंड वैक्स की हेल्प से यहाँ पर ये अपने कॉम्ब का फॉर्मेशन करते हैं एंड उसी में वो रहते हैं कॉम्ब में।
ह्यूमंस लोग मूवेबल हाइव का फॉर्मेशन करने के लिए यहाँ पर क्ले का यूज करेंगे या फिर ट्री लॉक्स का या फिर इम्प्टी बॉक्सेस का। उसमें क्या करते हैं कि इस मेथड में जो क्ले होगा या फिर क्ले पॉट्स होगा या फिर ट्री लॉक्स होगा, इसको यहाँ पर गार्डन में रख देंगे, मीन्स इसको गार्डन में रख देंगे। एंड जो ये क्ले पॉट्स है या फिर ट्री लॉक्स है या फिर इम्प्टी बॉक्सेस हैं, इसमें बी वैक्स का स्मीयर्ड करते हैं। मीन्स जो बी का वैक्स होता है, मीन्स हनी बी का जो वैक्स होता है, जो हनी बी प्रोड्यूस करते हैं, उसको यहाँ पर उस क्ले पॉट्स में या फिर ट्री लॉक्स में वैक्स की एक स्मीयर्ड मीन्स उसकी लेयर्ड यहाँ पर लगा देते हैं वैक्स पर। इससे क्या होता है कि जो हनी बी होते हैं, हनी बी का जो स्वार्म होता है, मीन्स हनी बी का जो झुंड होता है, वो जब इसको देखते हैं तो यहाँ पर वो अट्रैक्ट होते हैं। अट्रैक्ट होंगे क्यों होंगे? क्योंकि वहाँ पर वैक्स ऑलरेडी प्रेजेंट है, जिससे कि इनको नेक्स्ट टाइम अगर इनको अपनी कॉलोनी इस्टेब्लिश करना है तो जहाँ पर जाएंगे उनको वहाँ पर वैक्स को प्रोड्यूस करना होगा। जब ये प्रोड्यूस करेंगे तभी वहाँ पर कॉलोनी को इस्टेब्लिश कर पाएंगे। बट यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो ह्यूमंस हैं इनको ऑलरेडी वैक्स की स्मीयर्ड मीन्स वैक्स की लेयर उस पर लगा के दे रहे हैं, जिससे कि वहाँ पर ये जो हनी भी जाते हैं तो वहाँ पर ये आसानी से अपनी कॉलोनी को इस्टेब्लिश करते हैं। When swarm occupy the decoy hives and colony becomes strong, one or more pots serving as super are kept near the hive or over the hive. Means यहाँ पर यह मीन है कि जब वो हनी बी की कॉलोनी वहाँ पर आके इस्टेब्लिश हो गई, कहाँ पर? डिक्वाई हाइव्स। डिक्वाई मीन्स जहाँ पर हम उन हनी बी को, मीन्स जो हनी बी का स्वार्म था, झुंड था, हम उनको अट्रैक्ट करें, मीन्स वैक्स की हेल्प से हम उन हनी बी को अट्रैक्ट करें, उनको आकर्षित करें, जिससे कि वहाँ पर ये डिक्वाई हाइव्स पर आकर अपनी कॉलोनी को इस्टेब्लिश करेंगे। एंड जब इनकी कॉलोनी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती है तो हम वहाँ पर तब एक एक्स्ट्रा पॉट्स रख देंगे जिसमें वो अपनी कॉलोनी को वहाँ पर भी अच्छे तरीके से मेंटेन करें, जिसको बोलते हैं सुपर। एंड यहाँ पर जो सुपर होगा मीन्स जो एक्स्ट्रा पॉट्स हैं, इसको हाइव्स के ही पास रखेंगे, नियर दी हाइव्स, या फिर हाइव के ऊपर भी रख सकते हैं। When honey is collected in sufficient quantity, following method is adopted for extraction of honey. Means जब यहाँ पर हनी भी क्या करती हैं कि हनी भी जब यहाँ पर हनी को कलेक्ट कर लेती हैं, मीन्स जब उसमें बहुत सारे हनी हो गए हैं उस पॉट्स में या फिर उस ट्री लॉक्स में जहाँ पर हमने वैक्स को रखा था, जहाँ पर हमने उन हनी बी के स्वार्म को अट्रैक्ट किया था, जहाँ पर वो काफ़ी समय सब रहने लगे हैं, उनकी कॉलोनी पूरी तरीके से इस्टेब्लिश हो गई है। एंड जब वहाँ पर हनी पूरे तरीके से कलेक्ट हो गए हैं तो इसमें हम फॉलोइंग मेथड का यूज करके तो उससे हम हनी को एक्सट्रैक्ट करेंगे, मीन्स तब उससे हम हनी को निकालेंगे जहाँ पर वो हनी बी की कॉलोनी इस्टेब्लिश्ड हुई थी। First step that is fire is burnt near the hive at night, smoke of fire makes the bee to fly away leaving the hive or burnt alive. Means यह जो स्टेप है यह एक बहुत तरीके से क्रूएल स्टेप है। मीन्स इनका अगर हम यूज करते हैं तो इसमें मतलब ये स्टेप पूरी तरीके से सही नहीं है। इसलिए इसमें क्या होता है कि कभी-कभी हम जब उसको हाइव के पास फायर को बर्न करते हैं तो उसमें क्या होता है कि कभी-कभी तो इसमें जो बीज़ हैं ये तो उससे वहाँ से फ्लाई करके भाग जाती हैं अपनी कॉलोनी से, बट कुछ तो ऐसी होती हैं जो उसमें बर्नट हो जाती हैं, उसमें मर जाती हैं। तो इस तरीके से एक बहुत क्रूअल स्टेप है, इसका यूज करना बिल्कुल भी सही नहीं है। एंड इस हाइव में अगर यहाँ पर हनी बी का एक सेल लार्वा है तो ये सब भी उसमें किल हो जाते हैं, तो या इसका यूज करना पूरे तरीके से सही नहीं है। इसलिए इसमें अगर हम इसको हम यहाँ पर फायर को बर्न करते हैं तो वो अपनी कॉलोनी को भी छोड़कर चले जाते हैं। तो इसमें क्या होता है कि जब हाइव के पास फायर को जलाते हैं, मीन्स आग को जलाते हैं, एंड जब स्मोक होता है तो जितने भी हनी बी होते हैं सब फ्लाई करके कहीं दूसरे प्लेस पर चले जाते हैं, एंड कुछ तो इसमें ज़िंदा ही ऐसे जल जाती हैं, जो कि यह स्टेप बिल्कुल भी सही नहीं है। Second, that is the hive is cut into pieces and honey is squeezed out with the help of cotton और क्लॉथ। सेकेंड स्टेप में क्या होता है कि जो हनी बी का जो हाइव है इसको यहाँ पर बहुत सारे पीसेस में कट करते हैं, जो कि यह बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि जब इसको कट कर रहे हैं इस हाइव को तो उसमें भी बहुत सारे लार्वा हैं, एग्स हैं, वो भी उसमें कट हो जाएंगी, जो कि ये बिल्कुल भी स्टेप सही नहीं है। And honey is squeezed out, and जब इसको हाइव को कट कर लेते हैं पीसेस में तो इससे हनी को स्क्वीज्ड करेंगे, मीन्स उसको यहाँ पर स्क्वीज्ड करेंगे, मीन्स कॉटन क्लॉथ में इस हाइव को रखेंगे एंड उसके बाद उसको स्क्वीज्ड करेंगे, उसको निचोड़ेंगे, जिससे कि उससे हनी एक्सट्रैक्ट हो। The honey obtained is a impure, means जो ये हमको हनी ऑब्टेंड हुआ, हमें मिला, ये इम्प्योर है। That is contaminated with pollen grain, eggs, larvae, क्योंकि इसमें जो हनी हमें ऑब्टेंड हो रही है इसको हम स्क्वीज्ड कर रहे हैं तो इस हाइव में अगर कहीं पर हनी बी किल हो गई हैं या फिर हनी बी का जो एग्स है, लार्वी है, ये सभी प्रेजेंट हैं, तो ये सभी भी इसमें किल होकर स्क्वीज्ड हो रहे हैं, जो कि ये पूरी तरीके से इम्प्योर हैं, क्योंकि हम हनी का यूज वर्शिप करने के लिए एंड हमें यह स्टेप नहीं यूज करना चाहिए क्योंकि यह एक क्रूएल स्टेप है। And modern method of apiculture ऐसा स्टेप है जिसमें कोई भी क्रूएल स्टेप नहीं है, उसमें कॉलोनी मेंटेन रहती है एंड उसमें एग्स, लार्वा ये सभी सेफ रहते हैं। Next step that is this method destroy the colony by destroying eggs and larvae. And इसमें इस मेथड में क्या होता है कि जो कॉलोनी है वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाती है, क्योंकि इसमें हम एग्स, लार्वी ये सभी पूरी तरीके से किल हो जाते हैं। Next step that is in this method activity of honey bee can not be controlled, reduces possibilities of re-establishing hive, increased threat of attack of honey catchers, example rats, ants, wasps, monkeys, etcetera. Means यह मेथड ऐसा है जिसमें हम हनी बी को कंट्रोल नहीं कर सकते, मीन्स हनी बी की जो एक्टिविटी है इसको भी हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं।
एंड इस मेथड में क्या होता है कि इसमें जो हनी बी की जो कॉलोनी होती है, अगर हम उससे हनी ले लिए, उससे ऑब्टेन कर लिए, तो इसमें क्या होता है कि यह चांस नहीं है कि हम दोबारा से उनको उस कॉलोनी को इस्टेब्लिश कर पाएँ उसी हनी बी से। एंड यहाँ पर जो हनी बी के जो कैचर्स होते हैं, मीन्स कुछ एनिमल्स होते हैं जिनको हनी बहुत पसंद है, यहाँ पर उनका भी चांस होता है कि ये हनी को आकर अटैक करेंगे बार बार, जैसे कि रैट्स, एंट्स, वेस्प, मंकीज़, बहुत सारे एनिमल्स होंगे जो कि अटैक करेंगे। एंड ये सभी इसका ड्रॉबैक्स हैं। मीन्स यह प्रोसेस पूरी तरीके से एक क्रूएल स्टेप है जिनका यूज करके हम यहाँ पर जो हनी बी होते हैं उनको हम किल कर रहे हैं। अगर वो बर्नट हो जा रहे हैं, उनके एग्स, लार्वी ये सभी बर्नट हो जा रहे हैं। एंड यहाँ पर जो उनकी कॉलोनी है जहाँ पर इस्टेब्लिश्ड हुई थी वो भी पूरी तरीके से डिस्टर्ब हो जाएंगी। मीन्स यह पूरी तरीके से स्टेप सही नहीं है। इसलिए अगर हमें हनी बी को रियर करना है या फिर कल्चर करना है तो हमें इंडिजिनस मेथड ऑफ APICULTURE या फिर ट्रेडिशनल BEE KEEPING हमें इनका यूज़ नहीं करना चाहिए। हमें मॉडर्न मेथड ऑफ APICULTURE का यूज़ करना चाहिए, क्योंकि इसमें हम यहाँ पर एग्स, लार्वी, हनी बी को बिल्कुल भी यहाँ पर उनको किल नहीं कर रहे हैं एंड यहाँ पर इनकी कॉलोनी भी डिस्टर्ब नहीं होंगी। To overcome the drawbacks of indigenous method, modern scientific method with protective movable hives based on space theory are used for apiculture. Out of these, Langstroth hive formed by wood is more commonly used and structurally following components. Means indigenous method या फिर ट्रेडिशनल BEE KEEPING में इतने सारे ड्रॉबैक्स थे, हम इन सभी ड्रॉबैक्स को ओवरकम करने के लिए हम मॉडर्न साइंटिफिक मेथड का यूज करते हैं। एंड मॉडर्न साइंटिफिक मेथड एक ऐसा मेथड है जो एक मूवेबल हाइव है। एंड यहाँ पर जो मॉडर्न साइंटिफिक मेथड है, जो मूवेबल हाइव है, ये बेस्ड होगा स्पेस थ्योरी पर। एंड स्पेस थ्योरी में बहुत सारे थ्योरी दिए गए थे जिसमें कि out of these Langstroth hive का यूज करते हैं APICULTURE की प्रैक्टिस करने के लिए। मीन्स यहाँ पर वुड की हेल्प से, मीन्स यहाँ पर लकड़ी की हेल्प से यहाँ पर इस APICULTURE की प्रैक्टिस करते हैं। मीन्स यहाँ पर हाइव का फॉर्मेशन करते हैं। एंड इसमें यह इसका स्ट्रक्चर है मॉडर्न बी हाइव का। एंड यह इसमें नेक्स्ट इमेज है, दैट इज यह इमेज है मॉडर्न बी हाइव का। इसमें ये जो है यह है लैंगस्ट्रॉथ हाइव के बेसिस पर इसका फॉर्मेशन किया गया है। यह इमेज है मॉडर्न बी हाइव का। इसमें हम फर्स्ट स्टडी करेंगे दैट इज स्टैंड। स्टैंड एक बेस का पोर्शन है जहाँ पर ये सभी पोर्शन, ये सभी पोर्शन जिसको यहाँ पर स्टैंड करने के लिए एक बेस का रिक्वायरमेंट होता है जिसको बोलेंगे स्टैंड। एंड इसमें जो स्टैंड होता है इसका फोर लेग्स होते हैं एंड ये सपोर्ट करता है फ्लोर बोर्ड को जिस पे ये सभी स्ट्रक्चर यहाँ पर इस पर बेस्ड है, कंस्ट्रक्ट किया गया है। Next that is floor board. Floor board एक रेक्टेंगुलर बेस बोर्ड होता है एंड ये सपोर्ट करता है ये सभी चैम्बर को, जैसे कि ब्रूड चैम्बर या फिर सुपर चैम्बर।
Next that is brood chamber. Brood chamber एक रेक्टेंगुलर बॉक्स होता है, मीन्स यह एक रेक्टेंगुलर बॉक्स है जिसको बोलेंगे ब्रूड चैम्बर बॉक्स। एंड यहाँ पर जो ये ब्रूड चैम्बर है, ब्रूड चैम्बर में क्वीन का रहना नेसेसरी है। एंड अगर इसमें क्वीन नहीं रहेगी तो यहाँ पर कोई भी हनी बी यहाँ पर आकर सेटल नहीं होंगे। इसलिए अगर यहाँ पर कॉलोनी में क्वीन है तो उनको लगेगा कि यहाँ ये कॉलोनी इस्टेब्लिश्ड कॉलोनी है, तो यहाँ पर ब्रूड चैम्बर में क्वीन का होना नेसेसरी है। एंड इसमें ऐसा अरेंजमेंट होता है इस स्ट्रक्चर में, जैसे कि ये छोटा सा होल है एंट्री एंड एग्जिट का, ये ऐसा इसका साइज है कि जो क्वीन होती हैं, क्वीन हनी बी, इनका साइज बहुत बड़ा होता है वर्कर्स से। तो यहाँ पर जो क्वीन बी को यहाँ पर ये बाहर ना आ सके तो इसमें जो होल होता है बहुत स्मॉल होता है, तो इस रीजन से जो क्वीन बी होती हैं वो इसमें हमेशा प्रेजेंट रहती हैं। एंड इसमें जो ये ब्रूड चैम्बर दिख रहा है, ब्रूड चैम्बर में या फिर सुपर चैम्बर में जो ये रेड कलर की लाइन स्केच दिख रही है, यहाँ पर स्केच जो लाइनिंग की गई है, ये यहाँ पर बोलेंगे कॉम्प्लेट, इसको बोलेंगे कॉम्प्लेट। एंड इसमें जो कॉम्प्लेट होता है इसका फॉर्मेशन वुड से किया जाता है। एंड एक तरीके से वर्टिकल प्लेट्स होती हैं, इस तरीके से ये प्लेट्स होती हैं, मीन्स ये जितनी भी दिख रही है लाइन जैसा स्ट्रक्चर, रियली में ये इस तरीके से होती हैं, ये वर्टिकल प्लेट्स होती हैं। एंड इसका फॉर्मेशन वुड से होता है एंड टॉप साइड से एंड बॉटम बार से। मीन्स इसमें जो वर्टिकल प्लेट्स हैं इन पर यहाँ पर टॉप पर साइड रहेंगी एंड यहाँ पर बॉटम में भी साइड रहती हैं एंड इधर साइड भी ऐसे ऐसे वुड भी रहते हैं। मीन्स एक तरीके से यहाँ पर बाउंड्री का फॉर्मेशन होता है। एंड इस पर बहुत सारे वायर्स लगे होते हैं, वायर्स लगे होते हैं। एंड जो इसमें क्या होता है कि जो ह्यूमंस होते हैं, ह्यूमंस इसमें ऑलरेडी वैक्स की लेयर बिछा देते हैं। मीन्स ह्यूमंस इसमें वैक्स की लेयर बिछा देते हैं, जिससे कि जब यहाँ पर हनी बी आए तो इनको यहाँ पर वैक्स का फॉर्मेशन करने का नेसेसरी ना हो, सीधे यहाँ पर आएँ, अपने कॉलोनी को इस्टेब्लिश करें एंड हनी को कलेक्ट करें। तो यहाँ पर ये जो हनी बी होती है इसलिए और रह जाती है क्योंकि इनको अपना जो वर्क होता है वैक्स के फॉर्मेशन में कम लगने लगता है, तो यहाँ पर ये अच्छी तरीके से आके सेटल हो सकती हैं। एंड यहाँ पर इस मॉडर्न बी हाइव में एक ऐसा रेक्टेंगुलर स्ट्रक्चर होता है जो कि वायर्ड मेस्ड होता है। मीन्स इस पर बहुत सारे वायर्स लगे होते हैं एंड इसमें इस तरीके से वायर्स का अरेंजमेंट होता है कि इसमें जो वर्कर्स भी हैं वही यहाँ से बाहर आ जा सकें, मीन्स अंदर बाहर आ जा सकें। बट इसमें जो क्वीन होती है वो नहीं जा सकती क्योंकि जो क्वीन होती है इनका साइज बहुत बड़ा होता है, इसलिए ये यहाँ से बाहर नहीं जा सकते। एंड जो ये क्वीन एक्सक्लूडर है इसको यहाँ पर केप्ट करेंगे कहाँ पर, जो ब्रूड चैम्बर है, ब्रूड चैम्बर या फिर सुपर चैम्बर के ऊपर क्वीन एक्सक्लूडर इसको यहाँ पर केप्ट कर देते हैं, जिससे कि ये जो क्वीन भी है बाहर ना जा सके, बाहर ना जा सके, इसमें रहें, जिससे कि कॉलोनी मेंटेन रहे। Next that is super chamber. Super chamber एक एडिशनल रेक्टेंगुलर चैम्बर है जो कि क्वीन एक्सक्लूडर के ऊपर इसको रखते हैं।
एंड यहाँ पर जो सुपर चैम्बर हैं इसमें भी बहुत सारे कॉम्प्स प्लेट लगे होते हैं। सुपर चैम्बर का इसलिए यूज करती हैं कि जब ये ब्रूड चैम्बर पूरे हनी से इसमें कलेक्ट हो जाएं तो इसमें सुपर चैम्बर का यूज होता है, जिससे कि यहाँ पर भी जो वर्कर्स भी हैं यहाँ पर भी वो हनी को कलेक्ट कर पाएँ। एंड जो मॉडर्न बी हाइव है इसमें दो से ज़्यादा या फिर एक से ज़्यादा भी यहाँ पर सुपर चैम्बर का यूज करते हैं। And next that is covers. इसमें जो कवर्स होते हैं inner cover and top cover. इसमें जो कवर्स होते हैं ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराते हैं। मीन्स इसमें जो ये जो हाइव है इनको प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर कवर का यूज करते हैं, जैसे कि इन्वायरमेंटल कंडीशन या फिर प्रीडेटर्स, मीन्स अगर कोई शिकारी आ गए उन उनसे भी सेव करने के लिए, या फिर हनी रॉबर्स, मीन्स जो हनी को चोरी कर सकते हैं, जैसे कोई भी एनिमल्स आके इसको हनी को ईट कर लें या फिर कोई भी ऐसे इनको आकर डिस्टर्ब ना कर पाए, इसलिए यहाँ पर कवर्स का यूज करते हैं। एंड जिसमें कवर्स होते हैं इनर में होते हैं, inner cover and top covers. अभी हम इसमें यह स्टडी करेंगे कि हम किस तरीके से इनका मॉडर्न बी हाइव का जितने पार्ट्स हैं, इनके जो कंपोनेंट्स हैं, किस तरीके से हम इनका नोट्स बनाएंगे। First component that is stand. The basal portion of hive which provides support to the settlement on earth. It is four leg structure to support floor board on stand. The whole hive is constructed. Means stand एक बेस का पोर्शन है हाइव का जो सपोर्ट करता है इस स्ट्रक्चर को, मीन्स इस पूरे हाइव के स्ट्रक्चर को सपोर्ट करने के लिए स्टैंड का यूज करते हैं, जिस पर फ्लोर बोर्ड केप्ट करते हैं। एंड फ्लोर बोर्ड पर brood chamber, super chamber, inner cover, top cover, इस तरीके से इसमें इसका कंस्ट्रक्शन होता है। Next that is floor board. It is rectangular base board over stand on support to the brood chamber. Means floor board एक रेक्टेंगुलर बेस बोर्ड है जिसको यहाँ पर सपोर्ट करते हैं, मीन्स इसको यहाँ पर केप्ट करते हैं। पहले तो इसको स्टैंड पर केप्ट करेंगे एंड इसके बाद यहाँ पर फ्लोर बोर्ड पर ब्रूड चैम्बर को केप्ट करेंगे। Next that is brood chamber. The brood chamber is a rectangular box without top and bottom use to keep queen and having place for settlement on combs plate और हाइव फ्रेम्स। ब्रूड चैम्बर एक रेक्टेंगुलर बॉक्स स्ट्रक्चर है जिसमें बहुत सारी कॉम्स प्लेट अरेंज होती हैं या फिर जिनको हम बोलेंगे हाइव फ्रेम्स। एंड इसमें क्वीन को केप्ट करते हैं, जिसमें क्वीन का एग लार्वी ये सब रहते हैं एंड वर्कर्स भी रहते हैं इसमें, जिसमें इसमें हनी को कलेक्ट करते हैं। Next that is comb plates और hive frames. The comb plate are formed by wood having top side and bottom bar meshed by wires and provide with wax made hexagonal cell.
According to bee space theory, these hexagonal cells attract workers for hive building and honey collection. Means combs plate या फिर हाइव फ्रेम्स जिसको रखा जाता है ब्रूड चैम्बर में या फिर सुपर चैम्बर में, एंड या वुड से बनी होती है। एंड इसमें जो ब्रूड चैम्बर में टॉप पर साइड में यहाँ सब बॉटम में यहाँ पर इनको मेस्ट किया जाता है। मीन्स यहाँ पर पहले तो उसकी बाउंड्री बनाते हैं एंड बाउंड्री बनाने के बाद यहाँ पर वायर की हेल्प से यहाँ पर इसको मेस्ट किया जाता है। एंड यहाँ पर जो ये इसमें जो ये कॉम्स प्लेट है, कॉम्स प्लेट में जो वायर्स हैं, वायर्स के ऊपर वैक्स की लेयर बिछा देते हैं। एंड यहाँ पर जो वैक्स का अरेंजमेंट करते हैं हेक्सागोनल सेल्स की तरह करते हैं। एंड जो हेक्सागोनल सेल्स होते हैं यहाँ पर ये वर्कर्स बी को अट्रैक्ट करते हैं, जिससे कि यहाँ पर हाइव को बिल्ड कर पाएँ एंड यहाँ पर हनी को कलेक्ट कर पाएँ, यहाँ पे हनी का कलेक्शन हो पाए। Next component that is queen excluder. The wire gauze which prevents queen within brood chamber and keep over it are known as queen excluder. Means यहाँ पर जो ब्रूड चैम्बर है, ब्रूड चैम्बर के ऊपर क्वीन एक्सक्लूडर की को यहाँ पर केप्ट करते हैं, जिससे कि जो क्वीन होती है वो बाहर ना जा सके। इसलिए इसमें जो क्वीन एक्सक्लूडर होता है या स्ट्रक्चर, ये एक मेश स्ट्रक्चर होता है, वायर मेश स्ट्रक्चर होता है। क्वीन एक्सक्लूडर में जो होल होते हैं छोटे-छोटे इस तरीके से होते हैं कि इसमें जो वर्कर्स भी हैं वो इससे अंदर आ सकें, बाहर जा सकें, बट जो क्वीन हो वो अंदर ही रह सके। Next that is super chamber. The super is the additional rectangular chamber over queen excluder provide with comb plate and attract workers for honey collection. Sometime more than one super is used in the hive. Means super एक एडिशनल रेक्टेंगुलर चैम्बर है जो कि क्वीन एक्सक्लूडर के ऊपर, मीन्स पहले तो ब्रूड चैम्बर है, ब्रूड चैम्बर के ऊपर क्वीन एक्सक्लूडर को रखा गया एंड उसके बाद यहाँ पर सुपर चैम्बर को केप्ट कर दिया गया। एंड सुपर चैम्बर भी एक रेक्टेंगुलर चैम्बर है। एंड यहाँ पर जो सुपर चैम्बर में भी बहुत सारे कॉम्स प्लेट अरेंज होते हैं, जिससे कि जो वर्कर्स होते हैं अट्रैक्ट होते हैं, यहाँ पर हनी को कलेक्ट करते हैं। एंड कभी-कभी क्या होता है कि एक ही MODERN BEE HIVE में एक से ज़्यादा भी कई सारे भी सुपर चैम्बर का यूज करते हैं, जिससे कि यहाँ पर मोर अमाउंट में यहाँ पर हनी को कलेक्ट कर पाएँ। Next that is next and last component that is covers. The covers provide protection to the hive from environmental condition, predators and honey robbers. Means जो कवर होता है या यहाँ पर प्रोटेक्ट करता है हनी को या फिर हाइव को। यहाँ पर इन्वायरमेंटल कंडीशन मीन यह है कि अगर कहीं बहुत ज़्यादा बारिश हो गया या फिर बहुत ज़्यादा सनलाइट हो गया, इससे यहाँ पर सेव करेगा। एंड यहाँ पर एनिमल्स से सेव करने के लिए एंड जो हनी को चोरी कर सकते हैं उनसे भी सेव करने के लिए कवर्स का यूज करते हैं। दी कवर्स में भी inner and outer top cover, जो कवर्स होते हैं इनर हो सकते हैं and outer top cover. The inner cover is a wooden piece of the size of box within one or two holes in the middle that allow to bee to go out but not to re-enter.
Means inner cover wood से बना होगा एंड यह एक बॉक्स जैसा स्ट्रक्चर होगा एंड इसमें वन या फिर टू होल्स होंगे मिडिल में जो कि बी को अलाउ करेगा बाहर जाने के लिए गो आउट, बट इसको री एंटर मीन्स अंदर आने के लिए अलाउ नहीं करेगा। It also provides proper ventilation, means ventilation के लिए अच्छे तरीके से इसका यूज होता है within hive. The outer top cover fits on hive and act as roof, means इसमें जो मॉडर्न बी हाइव में जो आउटर मीन्स टॉप कवर होता है, यह एक टॉप कवर है, एक तरीके से रूफ का काम करता है, मीन्स छत के तरीके से काम करता है। It protects the hive from sun and rain, sun and rain से इनको यहाँ पर सेव करता है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, that is the colony of honey bee is captured from the natural nest and hiving them in the movable frame hive. That's mean यहाँ पर मॉडर्न बी हाइव में हनी बी की कॉलोनी को इस्टेब्लिशमेंट करने के लिए यहाँ पर जो नेचुरल हनी बी की कॉलोनी है वहाँ से ये कैप्चर करेंगे, मीन्स उनको पकड़ेंगे एंड इनको यहाँ पर हाइव करेंगे, मीन्स इनको यहाँ पर कैप्ट करेंगे modern bee hive, that is movable frame hive. The presence of queen is necessary because the worker do not stay in the hive without queen. Means इसमें हाइव में जो क्वीन होती हैं इनका रहना नेसेसरी है क्योंकि जो वर्कर्स बी होते हैं बिना क्वीन बी के वो वहाँ पर नहीं रह पाएंगे, मीन्स उस कॉलोनी में नहीं रह पाएंगे क्योंकि वो कॉलोनी को मानेंगे कि ये कॉलोनी अच्छी तरीके से इस्टेब्लिश्ड कॉलोनी नहीं है एंड वर्कर वहाँ पर ही रहेंगे जहाँ पर क्वीन रहेगी क्योंकि वो कॉलोनी इस्टेब्लिश्ड कॉलोनी होती है। मॉडर्न मेथड ऑफ APICULTURE में हमने इसमें अभी तक स्टडी किया कि किस तरीके से मॉडर्न बी हाइव का स्ट्रक्चर होता है। इसमें ये स्मॉल ए पॉइंट था, बट अभी हम इसमें स्मॉल बी पॉइंट स्टडी करेंगे, that is extraction of honey. Means जब इसमें इस मॉडर्न बी हाइव में हनी कलेक्ट हो गई है पूरी तरीके से, तो इसमें से हम किस तरीके से हनी को एक्सट्रैक्ट करेंगे, किस तरीके से इसमें से हम हनी को ऑब्टेन करेंगे। तो इसमें हम सबसे पहले यह देखते हैं कुछ इमेज, that is यह इमेज है मॉडर्न बी हाइव का, जिसमें ये जो बी फार्मर है, मीन्स जो बी फार्मिंग कर रहे हैं ये, ये यहाँ पर जब इसको देखते हैं इस मॉडर्न बी हाइव का जो कॉम प्लेट्स है, मीन्स ये जो फ्रेम हाइव है, फ्रेम हाइव में जब इसमें पूरी तरीके से हनी आ गई है तो इसको यहाँ से निकाल लेते हैं इस कॉम प्लेट को या फिर इस हाइव फ्रेम्स, मीन्स ये जो फ्रेम का जो हाइव है, यहाँ से इस मॉडर्न बी हाइव से यहाँ पर जो बी फार्मर है इसको इस कॉम प्लेट या फिर हाइव फ्रेम्स को इसको यहाँ से निकाल ले रहा है क्योंकि इसमें हनी कलेक्ट हो गए हैं, तो इसको हमें हनी एक्सट्रैक्ट करने का नीड है। नेक्स्ट इमेज that is इसमें भी यही शोन हो रहा है। एंड जब इसमें से जब ये कॉम प्लेट या फिर जो हाइव फ्रेम्स है जब इसको निकाल लेते हैं तो एक मशीन आता है, that is extractor of honey extract करने के लिए एक मशीन आता है जो कि सेंट्रीफ्यूज के मीन्स सेंट्रीफ्यूगेशन के प्रिंसिपल पर वर्क करता है। मीन्स इस पर ये जो कॉम्ब प्लेट है इसको इसमें यहाँ पर इंसर्ट करेंगे, इसको इसमें रखेंगे एंड फिर इसको इस मशीन को रोटेट करेंगे। इस मशीन को रोटेट करेंगे, इसमें यहाँ मोटर लगा है जिससे, जिसकी हेल्प से यहाँ पर ये मशीन रोटेट होगी 300 राउंड पर मिनट, मीन्स 300 आरपीएम पर ये रोटेट होंगी। एंड इसमें से तब ये हनी यहाँ से एक्सट्रैक्ट हो जाएगा, क्योंकि जब रोटेट हो रही है तो सेंट्रीफ्यूगेशन का जो प्रिंसिपल होता है उसकी बेसिस पर यहाँ पर रोटेट होकर हनी एक्सट्रैक्ट होते हैं। एंड यह जो कॉम्ब प्लेट है इसको इस मशीन में इंसर्ट करने से पहले इसमें एक स्टेप यह आता है कि जो यह कॉम्ब प्लेट है इसमें जब जो बी होती है, जो हनी बी है, जब इसमें हनी को पूरी तरीके से कलेक्ट कर लेती है इसमें, तो हनी बी क्या करती है कि इस हनी को सेव करने के लिए इस पर वैक्स की लेयर बिछा देती है, वैक्स की लेयर बिछा देती है। तो इसको जब हमें इसमें इस मशीन में रखना है तो हम इसको अनकैपिंग करते हैं, मीन्स इसको हम नाइफ की हेल्प से, मीन्स नाइफ की हेल्प से जो इसमें वैक्स लगा है वैक्स को रिमूव करते हैं। एंड जब वैक्स रिमूव हो जाता है तो इसमें हमें हनी दिखने लगता है। एंड जब हनी दिखने लगा हमें इस कॉम्ब प्लेट पर या फिर हाई फ्रेम पर, तब इसको हम इस जो एक्सट्रैक्टर मशीन है हनी का, इसमें हम इस कॉम्ब प्लेट या फिर हाई फ्रेम को इंसर्ट कर देंगे। एंड जब इसको हम रोटेट करेंगे 300 राउंड पर मिनट, तो जब रोटेट हो जाएगा तो इससे हनी आउट हो जाएगी, एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। एंड इस मेथड में बेस्ट थिंग तो यह है कि जो इसमें जो हनी बी की कॉलोनी होती है पूरी तरीके से मेंटेन रहती है। एंड यहाँ पर जो क्वीन है या फिर जो लार्वी है या फिर जो एग्स होते हैं, यहाँ पर इनको बिल्कुल भी कोई भी हार्म नहीं होता है, क्योंकि जब इसमें इसको रोटेट कर रहे हैं तो इससे हमें सिर्फ हनी ही एक्सट्रैक्ट होंगे। एंड जब ये इसमें से हनी निकल जाती हैं, इसमें से हनी निकल गई इस कॉम्ब प्लेट से, तो इसको हम इस कॉम्ब प्लेट या फिर हाई फ्रेम को हम फिर से इसका यूज करेंगे, फिर से इसका यूज करेंगे मॉडर्न बी हाइव में। अगेन हम इसमें हनी बी की कॉलोनी को इस्टेब्लिश कर लेंगे। तो ट्रेडिशनल BEE KEEPING में जितने भी ड्रॉबैक्स थे, इस मेथड में कोई भी ड्रॉबैक्स नहीं था, यह इसका स्टेप था। अभी हम इसका स्टेप का किस तरीके से हमें इसका नोट्स बनाना है, हम इनके बारे में स्टडी करेंगे। ये इसमें मॉडर्न BEE KEEPING में ये इसका बी पॉइंट है, that is extraction of honey या फिर honey harvesting in modern bee keeping. When the comb of super chamber are filled with honey, another super is kept below the filled super and immediately about the brood chamber. When the second one is filled with honey, a third one is kept in the same way. Means यहाँ पर इस मॉडर्न बी हाइव में जो सुपर चैम्बर है, अगर ये पूरी तरीके से फिल्ड हो गया है तो इसको हम रिमूव कर लेंगे।
एंड फिर हम इसमें दूसरा सुपर चैम्बर केप्ट कर देंगे इस ब्रूड चैम्बर के ऊपर। एंड इसमें जब ये ब्रूड चैम्बर या फिर सुपर चैम्बर में जब ये कॉम्स प्लेट या फिर हाई फ्रेम पूरी तरीके से हनी से कलेक्ट हो गई है, उसमें पूरी तरीके से हनी कलेक्शन हो गया है, तो इसमें जो हनी भी होती हैं वैक्स का फॉर्मेशन कर देंगी हनी के ऊपर, जिससे कि इसमें हनी सेफ रहे। तो इसमें हम क्या करते हैं कि जब इसमें हम देख लिए कि इसमें वैक्स का फॉर्मेशन हो गया है और इसके अंदर हनी स्टोर हो गई है, तो इसमें से हम जो कॉम्स प्लेट होती हैं उनको हम रिमूव कर लेंगे, रिमूव कर लेंगे। एंड उसके बाद majority of cells are sealed with wax. यहाँ पर सेल्स मीन्स है कॉम्स प्लेट या फिर hive frames. Majority of cells are sealed with wax which indicate that honey is ripened. Now honey frames are collected from hive and brought into room for extraction operation. Means इसमें जो हनी बी का जो फ्रेम है, मीन्स जो हाइव फ्रेम है या फिर जो कॉम्स प्लेट है, उसमें जब वैक्स लगी हुई है तो ये इंडिकेट कर रही है कि इसमें हनी स्टोर हो गई है, पूरी तरीके से राइपेंड हो गई हैं। एंड तब इनको हनी का जो फ्रेम है, मीन्स जो हाइव फ्रेम है या फिर जो कॉम्स प्लेट है, इसको हम यहाँ पर रूम पर ले जाएंगे जहाँ पर ये एक्सट्रैक्टर मशीन होती है, जिससे कि हम, हम इसमें नेक्स्ट स्टेप को ऑपरेट कर पाएँ। नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है कि इसमें हमें वैक्स को पहले रिमूव करना होगा। Means uncapping knife is use to remove the wax sealing. Means uncapping knife का यूज़ करते हैं जिससे कि जो कॉम्ब प्लेट है या फिर जो हाइव का जो फ्रेम है उसमें जो वैक्स है उसको हम रिमूव कर लेते हैं। एंड रिमूव करने के बाद after uncapping the frames are kept in honey extractor. Means उस कॉम्स प्लेट में जब इसको हम वैक्स को रिमूव कर लिए तो इसके बाद हम इस कॉम प्लेट को हनी एक्सट्रैक्टर में इसको रखेंगे, केप्ट करेंगे। The extractor is operated at a speed of 300 R P M. And जिसमें जो एक्सट्रैक्टर है इसको यहाँ पर 300 आर पी एम की स्पीड पर, मीन्स 300 राउंड पर मिनट के स्पीड पर यहाँ पर इस एक्सट्रैक्टर को इसको रन कराएंगे। The frames are rotated and honey comes out of combs by the centrifugal force. Means यहाँ पर ये जो मशीन है, एक्सट्रैक्टर मशीन है, यहाँ पर ये सेंट्रीफ्यूगेशन के प्रिंसिपल पर वर्क कर रहा है। एंड जो भी ये कॉम्स प्लेट या फिर फ्रेम्स हैं जो रोटेट हो रही हैं, इस पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है, तो इसमें जो हनी होगी कॉम्स प्लेट से बाहर आ जाएगी, comes out. The comb remain intact and frames are return to hive for use again. And जब इससे हमें हनी मिल गई है तो इसको जो कॉम्स प्लेट है या फिर जो हनी का फ्रेम्स है इसमें जिसमें हनी कलेक्ट होती है, इसको हम फिर से हाइव पर यूज करेंगे जिससे कि इसमें नेक्स्ट टाइम हनी का कलेक्शन हो पाए। ये है इसमें इमेज कि किस तरीके से इसमें देखते हैं कि इसमें वैक्स लग गई है, हनी इसमें पूरी तरीके से स्टोर हो गई है। तो इसको यहाँ से रिमूव कर लेते हैं इस चैम्बर से। चैम्बर इसमें ब्रूड चैम्बर या फिर सुपर चैम्बर, कोई भी चैम्बर हो सकता है जिसमें कि हनी कलेक्ट हो सकती है।
एंड इसको निकालने के बाद यहाँ से इस मशीन में पहले तो इसको अनकैपिंग नाइफ की हेल्प से इसको जो वैक्स हैं इनको यहाँ पर अनकैपिंग करते हैं, इसको रिमूव करते हैं वैक्स को। एंड जब वैक्स रिमूव हो जाती है, हनी दिखने लगती हैं, तो इसको हम इस मशीन में इसको इंसर्ट कर देंगे। एंड इस मशीन को 300 आरपीएम की हेल्प से इसको रोटेट कराएंगे। एंड जब ये रोटेट होंगी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा। एंड जब ये फोर्स लगेगा तो इससे जो हनी होंगी इस कॉम्ब प्लेट से रिमूव मीन्स कॉम्ब प्लेट से कम्स आउट मीन्स बाहर आ जाएंगी। एंड जब बाहर आ जाएंगी इसको हम स्टोर कर लेंगे। एंड फिर अगेन इसको इस कॉम्स प्लेट को हम इसको हाइव फ्रेम में यूज करते हैं, मीन्स मॉडर्न बी हाइव का। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम स्टडी करेंगे सेरीकल्चर के बारे में। एंड अगर आपको मेरी वीडियो यूजफुल लगी हो तो then please like this video, comment and share this video in your friend circle and subscribe to my channel and thanks for watching this video.